आइज वेलकम ओन मित्रा ग्रूप आप यूटूब चैनल दोस्तों आपके अपने मित्रा ग्रूप आप यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है अब हमें कहीं पर बीजी थे इसलिए कई दन में ये वीडियो आ रही है और हमारे तीन चैनल है ये एडू टेक्समा मित्रा, Dafür, नेमजे मित्रा और एडूला मित्रा की तीनों चैनल हो को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को देखने के बाद लाइक कर देना दोस्तों मे शेर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करें अग्स नाय नहस्कर भाल्य हमारे जो सीरी चल रही थी पोल–kोल मोडिलिटी भी बताई थी इन्वार्मेंट कोर्ट की पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड कंसर्ट डिपार्टमेंट वगरा है काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो है वे जरूर देख लेना उसके बाद ये वीडियो समझ में आएगी तो 9 के 9 एपिसोड आप जरूर देख लेना आज हमारा ये लाश्ट एपिसोड है पोल खोल का और इसमें जो हमारी रिसर्च है उसका कॉंक्लूजन और सजेस्टन ये बिलकुल हमने संक्सेप में किया है ज्यादा लंबा करने से कलास काफी बड़ी हो जाती मैं मैं इसमें लिये है तो इसमें कॉंक्लूजन ये हमारा है Central Pollution Control Board ये आर मोस्ट करब डिपार्टमेंट है ये सभी डिपार्टमेंटों से ज्यादा भरिष्ट और दूसरा हमारा किन्क्लूजन निकला Pollution Boards and Industries are shortening your life यानि जो आपकी जिन्दगी है उसको ये उद्धोग और Production Board मिलके आपकी जीवन को लेल रहे हैं आपके जीवन को छोटा कर रहे हैं क्योंकि पॉलिशन वाड़े उनसे जो पैसे ले लेते हैं और इंडरस्टी उसको वाटर को अच्छी तरह ट्रीट नहीं करती न एर पॉलिशन को कंट्रोल करती हैं और जितना पॉलिशन ज्यादा बढ़ेगा उतनी ही आपकी लाएफ है शौटन हो जाएगी नमबर तरी जो दूसरे भी बागों की अधिकारी हैं क्योंकि पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड में जरनली पेरेंट के बहुत कम ऑफिसर्स होते हैं और मैक्सिमम ऑफिसर्स डेपुटेशन पे होते हैं और मोटी ब्राइब देखे वाँ डेपुटेशन पे जाते हैं क्योंकि कम से कम एक अरब महीने की इंकम है इतने प्लांट उनके पास आ जाते हैं डिस्टिक में नंबर च्यार कर्फशन इस डन बाई शोविंग ट्रीट्स ऑफ फाइलिंग क्रिमिनल कंप्लेंट यह जो हैं इंडस्ट्री से तो पैसा लेते हैं उसके अलावा जो डिपार्टमेंट ओफिसर्स हैं प्रांच में उन से भी पैसे अटते हैं नहीं तो शेंपल फेल करेंगे एंडस्टियम और आपके खेलाब करिमिनल कंप्लेंट फाइल कर देंगे सेungen इस्वाइन्वाह जाते हैं जो हृतिकरी दबाबों में नहीं आते हैं उनके खिलाब केंड कंप्लेंट कर व्याड़ करके उनको हैरेस किया जाए और जो सीटी यई कंसेंट तू इस तरह ये तीन तरह से corruption होता है एक criminal complaint file करने की treat दिखा के एक CTE देने के नाम पर और एक CTO देने के नाम और पांचमा point है हमारा इफ government plants are on online mode अगर सरकारी plant online mode पर है और mint wise data इनकी website पर transfer हो रहा है और विदीन permissive limit है तो no need to collect monthly sample monthly sample उठाने की जरूत ही नहीं है प्लांट जब compliance कर रहा है लेकिन ये monthly sample उठाते हैं क्योंकि monthly sample नहीं उठाएंगे तो फिर monthly कहां से मिलेगी इसलिए monthly sample लेते हैं फिर online plant करने का वो खर्चा तो बेकार गया department से इसलिए कोई जरूत नहीं है साल तक एक कोई भी sample नहीं उठाना चाहिए साल के बद कोई surprise sample उठा लो to check the functioning of the CATPs, HTP और number six all industry plants should be converted in online modes immediately क्योंकि जो industries होती हैं कोई electro plating की होती है कोई rubber tire से oil निकालने की होती है कोई leather की होती है कोई oil and grease वगरे की होती है अलग-अलग industries होते हैं और उनका जो effilament generate होता है उसकी characteristics के अनुसार उनको plant लगाना होता है और वे उस प्लांट को चलाते हैं नहीं पांच-छै-लाग रुपे महीने में प्लांट चले उससे अच्छा है चाहँजार रुपे पॉलिशन वड़ा को देतो और प्लांट को मिल चला हो अपना record create करें इसलिए जो industries के plant हैं वो compulsory है प्लांट पर लाने के लिए ताकि वो जो प्रमीसिवल लीमीट है पब्लीक सीवर में डालने की उस लेवल तक का treatment अपने प्लांट से कले और उसके बाद जो है सरकारी प्लांट फर्दर ट्रीटमेंट करेगा नेक्सीट यह जो मैंने अभी conclusion इसकर साब को बताए हैं उसका ह हिंदी में translation है हिंदी वड़े student यह पढ़ सकते हैं ताकि उनको हिंदी में समझ मा जाएगा वैसे मैंने हिंदी में explain किया नेक्सीट गाइस हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना आपका support ही तो हमारा उसला फजाई करेगा और notification के लिए गंटी को जरूर दबाना all notification और यह जो यह लाइक का सिंबल है वीडियो को देखने बार लाइक कर देना दोस्तों में forward कर देना और ग्रूपों में share कर देना एक क्मेंट जरूर डाल दिया अगर आपको वीडियो कैसे लगी आपकी तरफ से कोई suggestion है तो वह भी हमारे को comments के दुआरा intimate करो ताकि हम कोई suggestion के अनुसार amendment कर सकें तो हम उसमें करें यह next sheet है इसमें जो हमारा यह दसनबर ही point चल रहा है उस पे तो हमने conclusion निकाल ले थे हमारा निशकस क्या निकला पूरी research में और यह हमारी तरफ से राजे सरकारों और केंदर सरकार को कुछ suggestions है ताकि इस से ब्रेश्टाचार के खेल को खतम किया जाए और लोगों की right to life को protect किया जाए उनके जीने के अधिकार की सुरक्षय की जाए जो की a fundamental right है number one है हमारा suggestion है यह हमने गिने चुने important suggestion दिये हैं काफी लंबे चोड़े suggestion बन रहे हैं वीडियो को short रखने के लिए all plants should be constructed by concern department जो भी department sector काट रहा है जैसी अर्याना शहरी विकास प्रादीकन है या HSIIDC है या Public Health Engineering Department है वो plant को बनाए अपने sector की जरूरत के हिसाब से और उस plant को बनाने के बाद उस सब प्लांटों को state pollution control board या central pollution control board जो भी applicable है उसको hand over कर दे वो उस plant को आगे operator maintain करेंगे अगर यह जिम्मिवारी pollution control boards पे डाल दी जाएगी plant को operate maintain करने की तो वो industry से compliance कराएगी क्योंकि उनको आगे further monitor करें NGT NGT उनके surprise sample उठाए plant से और अगर वो sample fail होता है फिर इन boards के officers को penalize करें तब जाके production control हो सकता है तो क्या होता है इनको power complaint file करने की उदर department का officer in charge है उसको pressurize करके उससे पैसे लेते हैं रिपोर्ट फेल कर देंगे जब इनके उपर बात आएगे ना इनकी खिलाब complaint file होंगी तब यह industries को control करेंगे तो department का officers इनको कह कह के लिख लिख के ठक जाता है यह industries compliance नहीं करें पिर इनकी पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड हैं सेंटर पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड हैं यह मोटी salary लेते हैं और वर्टा-चार भी फिलाते हैं इनके सभी branch office को बंद कर दिया जाए फिर यह काम कोन करेगा यह बात आती है जो concern department का इंशार्द है जिसका plant है उसको power दी जाए complaint file करने की अग अपने plant की भी compliance कराएगा और इनके surprise sample NGT ले सकती है NGT फिर complaint file कर दे तो departmental officers को भी यह भाना नहीं मिलेगा जी इंडस्ट्री जो है ना primary treatment नहीं कर रही है इसलिए जो है पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड चे सेंटर का उच्छे के अंदर का इन सब के branch offices को खतम कर गया जाए इस इसलिए सारे इनके branch office को खतम कर दिया जाए और concern department के branch officers को पावर दे जाए वाटर एक्ट के पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड के चेर में और head office को रिपोर्ट कर एंड तू अवाइड थ्रोइं growing responsibility on other shoulder corruption will decrease यानि वरिष्टाजार भी कम होगा और जो इंडस्ट्री की तरफ इश्यों को divert करता है यह मुद्धा भी soul हो जाए नंबर six all industry plants should be made online immediately man जो pollitter है industries है उसका plant online mode पर होना चाहिए ताकि उसकी रिपोर्ट pollution control board को मिनट दर मिनट जाए और फिर वो compliance करने के लिए बात्य हो और डिपार्टमेंट का plant फिर अच्छी तरह से function करें वो अपने प्रोटर्ट के अनुसार प्रैमरी ट्रीटमेंट करके तीन सबचास वी ओडी का पैफिल्वेंट पॉब्लिक सीवर में डालें यानि पॉब्लिक सीवर का मदलब जिस भी डिपार्टमेंट का सीवर है उसके अंदर डालें तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि आप आज की वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग लगी होगी और हमारा यह जो पॉल पॉल का चेप्टराज कंक्लूड हो गया और मैं उमीद करता हूं कि आप लोगों को यह इस्यू बहुत अच्छा लगया होगा और आपकी बहुत जानकारी अपडेट होई होगी इस पे भी कई तर लेकिन यह सुजाओ बहुत ही अच्छे हैं डिपार्टमेंटल अधिकारियों को मचाने के लिए और इंवर्टमेंट को इंप्रूव करने के लिए नहीं तो क्या होगा पानी एक तो वैसे ही गलोबलाइजेशन के कारण गलेशियर पिंगल के समुंदर में जा रहा है दूस हमारे का अपाइज हो जाएंगे थायरेशी होगा गाईस में उम्मीद करता हूं कि आपकी क्लास बढ़ी नोलेच्फुल ग्यानफुल थी और आप लोगों बहुत अच्छी लगी होगी हमारे ये तीनों चैनल है इनको एड़ू टेक्म मित्रा एमजे मित्रा और एड़ू इनको सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देने मिलेंगे एक बहुत अच्छी नई क्लास में थेंक्यू बाइबाए